Oscar में हुई भारतीय फिल्म इंडस्ट्री की भारी बेइज्जती। ऑस्कर्स, जिसे कई बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक्टर्स भी सक्सेस का प्रमाण मानते हैं, जो विश्व में प्रख्यात अवार्ड फंक्शन है, वहां पर कुछ ऐसा हुआ जो बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री वालों के लिए किसी बेइज्जती से कम नहीं। एक्चुअली ऑस्कर्स का एक सेगमेंट रहता है जिस दौरान पूरे साल में जितनी भी महान हस्तियां गुजर गई है उन्हें याद किया जाता है, उन्हें ट्रिब्यूट दिया जाता है। ऐसा लास्ट ईयर जब हुआ था तो हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री से इरफान खान साहब को, सुशांत सिंह राजपूत को, ऋषि कपूर साहब को, कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया को, इन सभी को ट्रिब्यूट दिया गया था। इस साल भी ऑस्कर्स हुए। पिछले साल में हमने बॉलीवुड इंडस्ट्री की कई महान हस्तियों को खोया। इसमें लता मंगेशकर और दिलीप कुमार साहब का नाम शामिल है। दोनों ही बॉलीवुड इंडस्ट्री के लेजेंड्स हैं। वैसे हमने बप्पी दा को भी खोया और उन्हें भी ट्रिब्यूट मिलना चाहिए था ऑस्कर्स में, लेकिन ताजुब की बात यह है कि ना लता मंगेशकर ना दिलीप साहब, दोनों को ही ट्रिब्यूट देते वक्त Oscar की जूरी भूल गई। इन दोनों का नाम और जिक्र तक नहीं लिया गया और जब इन दोनों का ही नाम नहीं लिया गया तो हम बप्पी दा के लिए तो क्या ही सोच सकते हैं। ऐसे में ये भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक स्लैपस्टिक है जो ऑस्कर्स को प्रमाणित करती है। इनफैक्ट खुद Aamir Khan कहते हैं कि इंडियन अवार्ड फंक्शन से ज़्यादा अच्छे तो ऑस्कर्स हैं। उसी ऑस्कर्स में बड़े भारतीय लेजेंड्स को इग्नोर किया गया या भूले, ये नहीं पता, लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि इसी ऑस्कर्स के लिए प्री Oscar पार्टी या प्री Oscar इवेंट जो कहा जाए वो प्रियंका चोपड़ा ने होस्ट किया था और उसकी बड़ी मीडिया कवरेज रही थी। एक भारतीय स्टार ऑलरेडी इस ऑस्कर्स के इवेंट में इन्वॉल्व था, उसके बावजूद कैसे ऑस्कर्स में हमारी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े लेजेंड्स को क्यों ट्रिब्यूट नहीं दिया गया, ये अपने आप में बड़ा सवाल तो है ही, लेकिन एक गहरा असर भी छोड़ जाता है कि क्या हमें उसके बावजूद ऑस्कर्स को लेकर इतना हाइप रहना चाहिए।